एशिया और भारत के रिचेस्ट मैन मुकेश अमबानी की कमपनिया लगातार नईने डील्स कर रही है जिससे इस ग्रुप का दाइरा और जादा बड़ा होता जा रहा है अब इस कड़ी में मुकेश अमबानी ब्रीटेन के कमपनी को एक्वायर कर रही है चले आपको डीटेल् रिचेस्ट में मुकेश अमबानी की बेटी इशा अमबानी है और देश में रिचेस्ट का जो दबदब है वो बढ़ता जा रहा है क्योंकि कमपनी एक के बाद एक नएने डील्स कर रही है लगातार दूसरी कमपनी को एक्वायर कर रही है खास तोर पर जो बाहर की कमपनिया है उनको रिलाइंस रीटेल एक्वायर कर रही है रिलाइंस ब्रैंड यूके यानि के आर बी यूके इसके ज Superdry के Intellectual Property Assets को acquire करेगा डील के तहट भारत, श्री-लंका और बंगलादेश के acquisition sector में Reliance के पास Superdry के Intellectual Property Assets का पूरा स्वामित्व होगा Superdry United Kingdom का एक fashion retailer है जब पिछले काफी दिनों से financial crisis को जेल रहा है और struggle कर रहा है यावर के कंपनी के पास फंड्स की काफी जादा कमी है अगर हम Reliance Brands की बात कर ले तो Reliance Brands Limited Reliance Retail Ventures Limited की सबसिडरी है जिसने साल 2007 में कारोबार शुरू किया था फैशन और लाइस्टाइल सेग्मेंट में लगजरी प्रीमियम ग्लोबल ब्रांड्स को बेचने के एम के साथ Reliance Brands Limited के पास आज 905 स्टोर्स हैं और 1264 शॉप्स भारत में मौजूद हैं वही हम लोग अगर UK की SuperDry की बात कर ले तो कंपनी के पास 51 देशों में 213 फिसिकल स्टोर्स हैं और 410 SuperDry ब्रांडर फ्रेंचाइज और लाइसंस स्टोर हैं साथ ही 100 देशों में इनकी सेलिंग हैं इनके पास 21 भाषाओं में ट्रांसलेटूर 18 SuperDry ब्रांडर वेबसाइट्स भी हैं SuperDry टी शिर्ट, शिर्ट से लेकर जूते और ऐसेसरीज बेचता हैं 2019 में SuperDry ने SuperDry स्पोर्ट के तहट स्पोर्स और आक्टिव वियर को अपने प्रोड़क्ट पोर्टफोलियो में एड़ किया था रिलाइंस रीटेल सार 2012 से भारत में SuperDry का फ्रेंचाइजी पार्टनर पी रहा है ये 50 शेहरों में 200 पॉइंट ऑफ सेल पर मौजूद है ये कॉमर्स के जरिये इसकी 23 से जादा भारती शेहरों में उपस्थिती है वही रिलाइंस पूरे भारत में 18,000 से जादा स्टोर्स ऑपरेट करता है इसकी प्रेजन्स साथ हजार शेहरों और कस्बों में हैं और इनके पास करीब 50 फैशन ब्राइंट है SuperDry की ये डील अब उसके बोर्ड से मंजूरी मिलने के बाद शेयर होल्डर्स और लेंडर्स की मंजूरी का इंतजार कर रही है इग्रिमेंट की तारिक से 3 महीने के भीतर शर्ते पूरी हो जाने पर ट्रांजक्शन 10 दिनों के अंदर पूरा कर लिया जाएगा इस एक्विजिशन पर आपका क्या मानना है आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं अगर फेस्बुक पर विडियो को देख रहे हैं तो फेस्बुक पेश को लाइक करें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें